नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रजत अग्रवाल है। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में चार्ट एरिया को कंप्लीट समझ लिया था। आज हम बात करने वाले हैं VERTICAL AXIS के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो नंबरिंग इनपुट की हुई है zero, five thousand, ten thousand, fifteen thousand, ये हमारा VERTICAL AXIS कहलाता है। तो आइए इसे हम फॉर्मेट करके देखते हैं क्या हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको राइट क्लिक इनपुट करना है। राइट क्लिक इनपुट करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है फॉर्मेट एक्सिस का, इस पर क्लिक कीजिए। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाता है। सबसे पहला ऑप्शन आता है एक्सिस ऑप्शंस का। तो इसमें शुरू करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन आता है मिनिमम और मैक्सिमम का। इसको समझते हैं क्या यूज़ है। अब देखिए, जब भी आप डाटा के चार्ट के अंदर डाटा इनपुट करते हैं तो ऑटोमेटिकली MS WORD के अंदर ये जो नंबरिंग है ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाती है। यानी कि ज़ीरो से स्टार्ट हुई है और फिफ्टी थाउजेंड तक यहाँ पर ये ख़त्म हो गई है। तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली डाटा के अकॉर्डिंगली अपनी नंबरिंग इनपुट कर देता है। अब यहाँ पर बात आती है कि अगर आप ज़ीरो से स्टार्ट नहीं करना चाहते अपना डाटा तो आप क्या करेंगे? तो अगर आप ज़ीरो से स्टार्ट नहीं करना चाहते तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आता है मिनिमम का। तो मिनिमम का यहाँ पर पहले ऑटो पे क्लिक किया हुआ है, यहाँ पर अब आप फिक्स्ड पे क्लिक करेंगे। तो आइए क्लिक करते हैं। फिक्स्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन खुल जाता है। अब यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी नंबर इनपुट कर सकते हैं जिस नंबर से आप इसको स्टार्ट करना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैं इसे 5000 से स्टार्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि आप देख सकते हैं डाटा के अंदर 5000 के ऊपर की ही वैल्यू है। तो यहाँ पर मैं 5000 इनपुट करता हूँ, एक सेकेंड, और यहाँ मैं इधर नीचे क्लिक करता हूँ। तो देखिए, आप अपने चार्ट पे ध्यान से देखिएगा, ऑटोमेटिकली जो हमारी पहले जीरो से स्टार्ट हो रही थी वैल्यू वो अब 5000 से शुरू हुई है, राइट? 5000, 10000, 15000। तो इस तरीके से बिल्कुल आसानी से आपने मिनिमम वैल्यू इनपुट कर दी है। अब यहाँ पर दूसरा बात आती है कि हम मैक्सिमम जो वैल्यू है वो अपनी मर्जी से डालना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको चार्ट के अंदर दिख रहा है कि जो हमारा डाटा है वो 45,000 तक का ही है और आप ये नहीं चाहते कि इससे ऊपर की कोई वैल्यू यहाँ पर शो करे। तो यहाँ पर आप चाहते हैं कि 45,000 हाईएस्ट वैल्यू तक ही हमारा चार्ट जाए। तो यहाँ पर हमारे पास दूसरा ऑप्शन मिलता है मैक्सिमम का। इस पर आप ऑटो की जगह पे फिक्स्ड पे क्लिक कीजिए और फिक्स्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी वैल्यू इनपुट कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं 45,000 इनपुट करता हूँ और नीचे क्लिक करता हूँ।
बिल्कुल, देखिए आप अपने स्क्रीन पे देखिएगा, आराम से आप देखिए यहाँ पर 50,000 वाली वैल्यू हट गई है और ऑटोमेटिकली 45,000 तक का लास्ट हमारा जो वैल्यू है वो यहाँ पर इनपुट हो गई है बिल्कुल आसानी से। तो ये आपने पहला दो ऑप्शन आपने बिल्कुल आसानी से समझ लिया है। अब हमारे पास दूसरा जो ऑप्शन आता है वो आता है मेजर यूनिट और माइनर यूनिट, इसे समझते हैं। अब देखिए यहाँ पर मेजर यूनिट का क्या है। जब भी आप अपने एक्सेल के अंदर डाटा इनपुट करते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के चार्ट के लिए, तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली वो डिफरेंस जो है वो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर चक लेता है। यानी कि यहाँ पर जो डिफरेंस है वो कितने का है, 5000 का है। 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20। तो ये आप देख पा रहे हैं, यानी कि ऑटोमेटिकली उसने 5000 का डिफरेंस जो है वो ऑटोमेटिकली ले लिया है। लेकिन मैं यहाँ पर ये चाहता हूँ कि यहाँ पर जो डिफरेंस है वो मेरी मर्जी से हो, तो आप क्या करेंगे, तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आता है मेजर यूनिट का। तो मेजर यूनिट पे सबसे पहले आपको फिक्स्ड पे क्लिक करना है। फिक्स्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वैल्यू इनपुट करनी है। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि 2000 का गैप हो, तो यहाँ पर मैं 2000 इनपुट करता हूँ और यहाँ पर मैं नीचे क्लिक करता हूँ। तो देखिए बिल्कुल आसानी से देख पा रहे हैं। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ 5000 से क्यों शुरू हुआ, क्योंकि हमने यहाँ पर फिक्स्ड किया हुआ है 5000 से शुरू करना है। लेकिन 5000 के बाद 2000 का डिफरेंस आया क्योंकि हमने मेजर यूनिट 2000 की है। तो 5 के बाद 7, फिर 9, फिर 11, फिर 13, ऐसे सो ऑन, और लास्ट हमारा 45,000 तक गया है। तो ये आपने ये पॉइंट समझ लिया है बिल्कुल आसानी से। अब यहाँ पर मेन चीज़ आपको समझाता हूँ। दूसरा हमारे पास ऑप्शन आता है माइनर यूनिट का, इसको क्या समझते हैं। सबसे पहले मैं इसको ऑटो पे कर देता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी समझ आए। तो माइनर यूनिट को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक चीज़ करनी पड़ेगी। सबसे पहले मैं इसे क्रॉस करता हूँ। यहाँ पर हमें VERTICAL AXIS पे क्लिक करना है और राइट क्लिक करना है। सबसे पहला काम करना है ऐड माइनर ग्रिड लाइन। जी हाँ, सबसे पहले आपको ऐड माइनर ग्रिड लाइन पे क्लिक करना है। आइए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके माइनर ग्रिड लाइंस इनपुट हो गई है, राइट। अब वापस से आपको राइट क्लिक करके फॉर्मेट एक्सिस पे जाना है और यहाँ पर अब मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए माइनर यूनिट का क्या मतलब है। मेजर यूनिट का तो मतलब आप समझ गए भाई पाँच हज़ार दस हज़ार के बीच में जो डिफरेंस चाहते हो आप वो आप इनपुट करोगे। माइनर यूनिट कौन सी है, पाँच हज़ार और दस हज़ार के बीच के अंदर आप क्या डिफरेंस रखना चाहते हैं, यानी कि ग्रिड लाइन जो है उसके अंदर क्या डिफरेंस रखना चाहते हैं, मैं समझाता हूँ आपको। तो यहाँ पर सबसे पहले माइनर यूनिट पे अब देखिए यहाँ पर आप देखिए काफ़ी सारी लाइंस इनपुट हुई है, राइट। अब मैं इसे फिक्स्ड कर देता हूँ और मैं यहाँ इनपुट कर देता हूँ 2500। अब 2500 का क्या मतलब हुआ कि 5000 और 10000 के बीच में 5000 का फ़र्क है और मैं ए माइनर ग्रिड लाइन 2500 पे चाहता हूँ, तो यानी कि इन दोनों के बीच में एक ही ग्रिड लाइन आएगी। और मैं इसे क्लिक करता हूँ तो देखिए, आप देख पा रहे हैं, जैसे ही मैंने उसे फिक्स्ड किया माइनर ग्रिड लाइन की तो 5000 और 10000 के बीच में एक ही ग्रिड लाइन हमारे सामने शो हुई है। और ऐसे ही अगर आप ज़्यादा ग्रिड लाइन चाहते हैं तो इसकी वैल्यू आप इसे कम कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो आपने ये चीज़ समझ ली बिल्कुल आसानी से। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास अगला ऑप्शन आता है वैल्यूज़ इन रिवर्स ऑर्डर। अब इसका सिंपल सा है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे जो वैल्यूज़ है वो रिवर्स हो जाएगी और हमारा टेबल भी अप एंड डाउन हो जाएगा। इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए जो वैल्यूज़ है वो ऊपर से नीचे तक चल रही है और हमारा टेबल भी रिवर्स हो गया है। तो ये आप देखने के लिए अच्छा लगता है, इसको आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अगला जो टॉपिक हम करने वाले हैं वो है डिस्प्ले यूनिट का। अब देखिए आप ये देख पा रहे हैं जो VERTICAL AXIS है वहाँ पे पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार ये वैल्यू काफ़ी बड़ी हो गई है और ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। तो यहाँ पर आप क्या है, इस वैल्यूज़ को छोटी भी कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आता है डिस्प्ले यूनिट का, इस पर क्लिक कीजिए। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आते हैं हंड्रेड, थाउजेंड्स, मिलियंस, यानी कि आप इस वैल्यू को छोटी कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। सपोज़ कीजिए मैं इसे थाउजेंड्स पे करता हूँ। थाउजेंड्स पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, आप देख पा रहे हैं यहाँ जो वैल्यू है वो ऑटोमेटिकली फाइव, टेन, फिफ्टीन हो गई है। लेकिन यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये थाउजेंड्स के अंदर है और यहाँ पर आपको ये डिस्प्ले भी करने लग गया है कि ये थाउजेंड्स की वैल्यू यानी कि ये पाँच हज़ार है, राइट। तो इस तरीके से आप वैल्यू छोटी भी कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ थाउजेंड ना नहीं शो हो तो यहाँ पर आप इसे हटा भी सकते हैं। लेकिन मैं प्रेफर करूँगा कि आप इसे शो करें क्योंकि तभी पता चलेगा। आप नेट पे देखते हैं कई चार्ट्स होते हैं, उस पर ऊपर लिखा होता है the values are in crores और नीचे एक छोटा सा टेबल होता है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि ये कौन सी वैल्यू है। इसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं, अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है मेजर टिक मार्क टाइप। इसे समझते हैं। देखिए मेजर टिक मार्क टाइप का मतलब ये है कि आप ये देख पा रहे हैं ज़ीरो, फाइव, टेन, ये जो एक्सिस है इसके बिल्कुल सामने एक लाइन इनपुट हुई है। अब ये लाइन जो बाहर की तरफ है, अगर आप इसे अंदर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? तो इस पर सबसे पहले आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इनसाइड का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो हमारी लाइन है ये टेबल के अंदर आ गई है, राइट। और इसी तरीके से अगर बाहर की तरफ करना चाहते हैं तो आप इसे आउटसाइड इनपुट करेंगे तो ये बाहर की तरफ आ जाएगी। बाहर की तरफ इसलिए होती है ताकि आपको पता चल पाए फटाफट कि 10 के आगे की जो डाटा है वो कौन सा है। इसी की तरह माइनर टिक मार्क्स की बात करें तो माइनर टिक मार्क के लिए हमें सबसे पहले माइनर ग्रिड लाइंस इनपुट करनी पड़ेगी। सबसे पहले वो इनपुट करते हैं, मैं आपको करके दिखाता हूँ। इस पे सबसे पहले आपको VERTICAL AXIS पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद राइट क्लिक इनपुट करके यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है ऐड माइनर ग्रिड लाइन, इस पर क्लिक करते हैं। तो माइनर ग्रिड लाइन इनपुट करने के बाद आप वापस से फॉर्मेट एक्सिस वाले पे जाएंगे। सबसे पहले मैं इसे करता हूँ। और यहाँ पर आता है माइनर टिक मार्क टाइप। अब माइनर टिक मार्क टाइप कौन सी है? जो हमारे सेंटर में जो ज़ीरो से फाइव के बीच की जो ग्रिड लाइंस है ना, उसकी बात हो रही है। अब मान लीजिए ये अब फ़िलहाल तो ये अंदर की तरफ है, आप चाहते हैं ये बाहर की तरफ आ जाएँ, तो इसे आप माइनर टिक मार्क पे क्लिक करेंगे और आउटसाइड पे क्लिक करेंगे तो देख पा रहे हैं जो हमारी अंदर वाली लाइंस थी उसका भी जो एरिया है वो बाहर की तरफ आ गया है। और ऐसी एक्सिस लेबल्स है, अगर आप एक्सिस जो है यानी कि जो VERTICAL AXIS के ऊपर जो वैल्यूज़ लिखी है इसको आप चेंज करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं दूसरी तरफ लेके जाना चाहता हूँ तो देखिए दूसरी तरफ आ गई है, लेकिन आपको प्रेफर ये करूँगा इसे हमेशा नेक्स्ट टू एक्सिस यानी कि एक्स एक्सिस के पास ही रखा जाए। ये यहाँ पर पोजीशन इसकी परफेक्ट है। तो इस तरीके से हमने समझ लिया है। इसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन आता है लोगैरिथमिक स्केल। logarithmic स्केल का सिंपल सा यूज़ है, कुछ ज़्यादा आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, मैंने इसको आपको पहले स्किप कर दिया था। इसका यूज़ सिर्फ इतना ही है कि डाटा को जो बेस आप इनपुट करेंगे उस बेस के अकॉर्डिंगली ही ये आपको चार्ट इनपुट करेगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये जो चार्ट है बेस टेन के अकॉर्डिंगली आपको ये डाटा शो करने लग जाएगा। ये आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने को बताना ज़रूरी था भाई इसका यूज़ क्या है, क्यों टेन का बेस ये लेकर टेन का स्क्वायर का बेसिस लेके ये आपको logarithmic स्केल के अकॉर्डिंगली ये आपको वैल्यूज़ को शो करेगा। ये आपका कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ पर आती है नंबर्स का, ये इंपॉर्टेंट है, इसे समझिएगा, इसे मैं आपको समझाता हूँ। तो देखिए नंबर्स के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, आप फॉर्मेट एक्सिस पे जाते हैं। ओके, नंबर्स पे देखिए यहाँ पर बात आ जाती है। अब देखिए यहाँ पर तो आपने नंबर इनपुट किया है, लेकिन कई बार क्या होता है कि नंबर की जगह पे करेंसीज भी इनपुट होती है, कई बार टाइम भी इनपुट होता है, आपका किसी भी टाइप का डाटा हो सकता है, अभी टाइम का, डेट का डाटा हो सकता है। तो यहाँ पर आप अपने नंबर की कैटेगरीज भी फाइंड कर सकते हैं। मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे सपोज़ कीजिए आपको कोई डाटा मिला, उसके अंदर करेंसीज इनपुट है, राइट। तो आप जो डाटा है वो करेंसी में करना चाहते हैं तो इस पर करेंसी वाला ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। सबसे पहली चीज़ करेंसी इनपुट करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है डेसिमल प्लेसेस, यानी कि आप डेसिमल कितने चाहते हैं। सपोज़ कीजिए मैं चाहता ही नहीं हूँ, मैं इसे ज़ीरो कर देता हूँ, राइट। तो ज़ीरो करने के बाद उसके बाद देखिए ज़ीरो जैसे ही मैंने किया, यहाँ पर जो वैल्यूज़ है वो डेसिमल पॉइंट्स हट गए हैं और यहाँ पर डॉलर का सिंबल आ गया है, राइट। यानी कि आपका जो वैल्यू है वो करेंसी में कन्वर्ट हो गई है। लेकिन अब आप चाहते हैं कि मान लीजिए इंडिया में रहते हैं तो रुपीज़ हो, तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है इंडिया का रुपीज़, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो सिंबल जो है वो इंडिया का रुपी का सिंबल आ जाएगा। इसी तरीके से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं।
इसके बाद बात आती है कि यहाँ पर आप डेट भी इनपुट कर सकते हैं। इस पर डेट पे क्लिक करते हैं तो देखिए डेट की डेट इनपुट हो गई, यानी कि डाटा के अकॉर्डिंगली डेट इनपुट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइम के हिसाब से करना है तो टाइम के अकॉर्डिंगली हो जाएगी। परसेंटेज डाल सकते हैं, फ्रैक्शंस डाल सकते हैं। तो इस तरीके से बिल्कुल आसानी से आप अपने डाटा के अकॉर्डिंगली भी आप नंबर एडजस्ट कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो यहाँ पर मैंने नंबर्स भी आपको बता दिए। उसके बाद fill, line colour, line style, shadow, three D alignment, ये सब मैंने आपको पिछली वीडियोस में डिटेल से समझाया हुआ है, तो मैं वापस नहीं समझाऊंगा। तो आज हमारा VERTICAL AXIS का जो डाटा है, VERTICAL AXIS में जो एडिटिंग है, वो मैंने आपको डिटेल में समझा दी है। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला इसका टॉपिक करेंगे। Thank you very much.